Skimmed milk का क्या मतलब होता है कि आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। जो भी आप पैकेट वाला दूध खरीदते हैं उसमें अलग-अलग तरीके का दूध होता है। तो उसमें एक तो फुल क्रीम मिल्क होता है जिसमें जितना दूध में क्रीम होनी चाहिए उतनी ही क्रीम होती है, उतनी ही फैट होती है। उसके बाद डबल टोन्ड मिल्क होता है जिसमें से जो फैट है वो काफ़ी हद तक रिमूव कर दी जाती है, यानी कि एक से तीन परसेंट उसमें फैट होता है। और जो Skimmed milk होता है उसमें बिल्कुल ना के बराबर ही फैट होता है, यानी कि इसमें से फैट जो कंटेंट है या क्रीम जो है वो पूरी तरीके से, ऑलमोस्ट पूरी तरीके से रिमूव कर दी जाती है। और ये एक लो कैलोरी डाइट वाला जो है मिल्क होता है, दूध होता है, यानी कि दूध में से पूरी क्रीम जब निकाल ली जाती है तो उसके बाद जो दूध बचता है उसे Skimmed milk कहा जाता है। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि वसा का सेवन कम करने की चाह रखने वालों के लिए स्किम्ड दूध एक बढ़िया विकल्प है। तो आप कह सकते हैं skimmed milk is a great choice for those looking to reduce their fat intake. या फिर आप कह सकते हैं स्किम्ड दूध में संपूर्ण दूध की तुलना में कम कैलोरी होती है। तो आप कह सकते हैं skimmed milk contains fewer calories than whole milk.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।